हेलो फ्रेंड्स नमस्कार कैसे हैं आप सब आपका मेरे चैनल पर स्वागता आज बहुत सुंदर डबल साइड़ पैटर लेके आई हूं इसे बेबी बलंके में डाल सकते हो लेडी अपनी स्वेटर भी बना सकती हैं किसी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं इसको तो इसके लिए भी हम पहले चैनल बहुंद नेंगे आपको जितनी प्रोजेक्ट के लिए बनाना होगा उसी हिसाब से आप चेनलोगै indifferent में और आएगी और उतनी हेलेंद ले आपको जो भी प्रोजेक्ट बनाना है टेबल बनाना है ब्लैंक्ट क्युझ बनाना हैं यह कुछ भी बनाना के लिए मैंने 30 चेन लिए यहां पर चेन बनाने के बाद हमने क्या करना है यहां पर फर्स्ट कलर मैंने यलो लिया है आप कोई भी कंट्रास ले सकते हो मैंने सेकिंड कलर यहां पर पर पल लिया है अब हमने क्या करना है यह जो पर पल धाउन है धागा इसको यहां पर चेन के देखते रहना है यह जो स्टिच दिखाए देरी चेन दिखाए देरी है इसमें हमने सिंगल क्रोसेट बनाना एक और यह जो परपल धागा है इसको क्रोस करते वे इसको भी हमने साथ में ही बनाना है यह देखिए सिंगल क्रोसेट बनाएंगे और जो हमारा परपल जो हमने धा को आराम से देख सकते हो और फ्रेंड्स अगर अच्छा रिजल चाते हो तो वीडियो में एंड तक बने रहना बेना स्किप करके बहुत सुन्दर डिजाइन है यह जितनी रोव वन है जो हमने सिंगल क्रोशेट बनाना है सारी रोव को हमने बनाना येलो कलर से ही है लेकिन हमन मुल्म वन क्या करना है इन पर उसका क्षिटर में जो एलो को छोड़ देना है और ये हमने आपना जो जड़ने क्या हो जाना है यह सेसे और यह ये यलो जो इन Oak שה हो है उसको भी साथा थामने दूसरी सेड लेके जाना है इसको इस सेड नी छोड़ना हमने अब यह हम पहले one single crochet बनाएंगे यहां से हमारी row two start हो जाएगी second color से यहां पर वहां से हमने yellow color के साथ purple को ऊपर हैं ऐसे करके यहां इस सेड लाए थे अब उस सेड जा रहे हम purple color से single crochet बनाते हुए तो हमने yellow धाग को भी ऐसे इसके साथ हमने बनाते जाने जैसे single crochet बना रहे हुए उसमें से पास करते हुए हमने यह row two को भी single crochet सारा ऐसी बना लेंगे purple color से और friends अगर आप और भी कुछ सीखना चाहते हो कुछ ने ने वीडियो देखना चाहते हो तो प्लीज मेरे जो bell icon है इसको प्रेस करना मत भूलना उससे मेरे जो भी लेटस्ट वीडियोंगे आपके पास पहले पहुच जाएंगे मैं अच्छे से समझाने की कोशिश करोंगी और लेटस्ट ने से ने डिजाइन लेकिया हूंगी हिंदी में with English subtitle अब यहां पर हमने फिर से पना first color one chain लेंगे और तरन हो साथ ही रखना है उपर इसे पास करते हूं साथ लेकर जाना है बन सिंगल बना लिया अब हमने क्या करना है जो सेकिन और थर्ड हमें जो स्टिच दिखाए देरा उसके डाउन में येलो कलर का जो है धागा यहां से यहां डाउन में हमने डवल क्रोशेट बनाने है जो टू परफल है ऊपर दिखाए दे रहे हमें स्टिच उसके डाउन में उसमें नहीं रह Ses работ दिखाए धेरा पना यहां पे जो हमारे येलो स्टिच दिखाए दे रहे ह। और वहां पर हमने अराम से double crochet बनाना है यह हमारा हो गया one double crochet और इसी के साथ हमने यहाँ पर एक कोड बनाएंगे one double crochet यह हमारे two double crochet हो गया है कि हमने ऊओं है नेक्स्ट हमने वह च्टू अ ओर यह थ्री थ्री सिंगल outta पना पना ढहेंगी यह हमारा थी का मल्टिपल हुआ है हूम आरे डबल क्रोस्ट हमारे सिंगल यही हमारा five का multiple हो गया इसी हिसाब से आपने अपने प्रोजेक्ट पे चेंड डानने हैं और यह हमने फिर थ्री सिंगल क्रोजेट बना लिए उसके बाद फिर से हमने टू डवल क्रोजेट बनाने हैं यह रो थ्री है मैं फिर से बोलुए आप जिस भी प्रोजेक्ट में बना रहना और सब्सक्राइब करना ना भूले जिन्होंने तो सब्सक्राइब कर दिया है मैं उनका दिल से धन्यवाद करती हूं जो मेरी वीडियो को लाइक किया और सब्सक्राइब किया ऐसे ही मेरी आगे सपोर्ट करते रहना और प्लीज कमेंट करके जो रुपतादना आपको मेरे वीडियो कैसे लगते हैं आप क्या सीखना चाहते हो और अगर कुछ समझ नहीं आए तो वहां भी आप उच सकते हो प्ली स्पोर्ट करना मेरे 50 लाइक का टार्गेट है तो मेरे स्पोर्ट कर दो मेरे 50 लाइक करने में मेरी हेल्प करो यह देखे ऐसे हमने डबल क्रोशिट बनाते हों जाना है बहुत ईजी है यह बिगनर्स भी इसको असानी से बना सकते हैं यह वन डबल ग्रोश सेट यह टो अगर फ्रेंड्स आप डबल कलर के स्वेटर भी बनाना सीखना चाहते हो तो मैं मेरा एको चैनल है स्वेटर स्टाइल में उसका लिंक भी आपको वीडियो में दे दूंगी आप वहां पे जाके स्वेटर भी आप सीख सकते हो वह भी डबल क यह दिजाइन होते हैं यह से लेडिज के फुल स्टाइटर उनके डिजाइन आप सीख सकते हो और जो डबल कलर बच्चों के सट डिजाइन है सौरी वह आप सैर्टर स्टाइल में दोनों चैनल के आपको यह लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में थो प्लीज उनको भी देखिए और sport करिए हमारी यह हमने यह दिखिए यहां पर बना लिया है अब हमने क्या करना है यह रोफॉर है हमारी पर्पल कलर यूज करने हमने येलो को साथ साथ ले जाना है यह थ्री-फूर रोज में आपको बना के दिखा रही है ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए अब ने क्या करना है सिंगल कुरिव alm बना लिए अब ये जो इसके येलूओ के डाउन में, हमारेब्स परपल स्टीच दिखाई देijn हैं मैं आपको दिखाते हूं अच्छे से इक द Выक्म कवे दनाना यह दू भेगा इसके दिखायन ऐह ऐ और इन को बनाते जाओंगे तो आपको अपना पता चल जाएगा कि डाॉन में लोक्रिस कहां बनाना है इस फिर्स टो में थोड़ा पता सी टबो इसके बाद बनानी के बार्द इस्ट हो जाता है looking उसके अभर कुछेमें धिस्ट से को इससे थ्री सिंगल क्रोश ड ना लेने अपने परपल कolर से वन बना लिया हमने ये हमारा आगया है टू और ये थ्री डवल क्रोसेट आगया हमारे और सोरी सिंकल क्रोसेट आए हमारे थ्री और डाउन में फिर से बताती है ये देखी ये टू दिखाई दे रहे हैं इन में हमने टू डवल क्रोसेट बनाना है इसलिए मोरी बहुत असान है इसको पहले अच्छे से देख लेना समझ लेना फिर इसको किसी सेंपल पर ट्राई करना और उसके बाद इसको अपने कोई भी प्रोजेक्ट जबनाना उस पर आप ट्राई कर सकते हों फिर से हमारे थ्री सिंगल क्रोशेट ये थ्री सिंगल क्रोशेट येलो धागे को भी हमने साथ साथ ही रखा हुआ है यहां पर यहां पी जो दो दिखाए दे रहे हैं टू वान टू यहां पर डबल क्रोशेट यहां पर डबल क्रोशेट बहुत इजी है बहुत प्यारा लगता है बनने के बाद भी हमने सारा इससे ऑप आपको यालो करने से बनाकर दिखा देती हूं पहले हमने टू सिंगल वन सिंगल क्रोसिट बना लिया था स्टाड कर के वन चेन लेके फिश्ट के वाट टूडबल क्रोस इट बना लिया थे और यहां पर हमारे त्री डवल क्रोसिट आजाएंगे और परपली धागे को भी सासात लेके चलना है अब यह देखिए आपको यहां पर भी बता देती हूं यह देखिए यहां पर बनाना है हमने मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट और जो थर्ड रो है उसमें थोड़ी प्राब्लम होगी कि यह लोग अलर गई हमें दिखाएंगे तक कि कहां पर ड्रस्ट बनाना है उसके बाद जो आप रूटाइनव ना भी आज़िघ करेंगे कहां बनाने दिखिए स् QUR कर लोंगे ड्याव नहीम यहां पर यह गोसित करेंगे तो यह पर दिखाए दे रहे हैं यहां पर को डोक्री बनाना है येतना समय ने बना लिया है ओके मिलते हैं नेक्स टूडियो में अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट कर देना